Rohit Shetty की कॉप यूनिवर्स की अगली फ्रेंचाइजी Singham Again को लेकर दर्शकों के बीच गजब का बज बना हुआ था। फैंस के लंबे इंतजार के बाद आखिरकार 7 अक्टूबर को फिल्म का trailer रिलीज किया गया, जिसमें लार्जर देन लाइफ काफी कमाल के विजुअल्स देखने को मिले। वहीं ट्रेलर लॉन्च इवेंट के दौरान फिल्म की पूरी स्टार कास्ट मौजूद रही। इस दौरान भोजपुरी स्टार Ravi Kishan ने भी रोहित शेट्टी के साथ काम करने के अपने अनुभव को शेयर किया। जी हां, एक्टर ने अपने किरदार के बारे में भी थोड़ा बहुत खुलासा किया और बताया कि रोहित शेट्टी के साथ काम करना उनके लिए एक सपने जैसा था, जो अब जाकर पूरा हुआ है। तो चलिए देखते हैं कि Ravi Kishan ने और क्या कहा।
मिस्टर Ravi Kishan, एक बार जोरदार तालियां।
मैं यही कहूँगा कि बड़ा भाग्यशाली हूँ मैं। हर कलाकार का एक सपना होता है जो कि रोहित सर की जब मैंने फिल्म में सिंघम देखी तो मुझे लगा था कि एक बार इनके साथ ज़रूर मैं सिनेमा करना चाहूँगा। और इसको कहते हैं भाग्य, जब ग्रह नक्षत्र बदलते हैं। और मुझे, मैं भाग्यशाली हूँ, मुझे रोहित सर और एक अच्छे भाई और एक मित्र के रूप में अजय सर मिले। बहुत समय के बाद एक दोस्त मिला मुझे। मैंने आपको बहुत समय आपके साथ बिताया और मैं आप, मैं ढूंढता था कि लोग कहते हैं ना दोस्त की परिभाषा क्या होती है। मैंने कुछ तीस चालीस दिन आपके साथ अभी बिताए, मुझे बहुत अच्छा लगा। और ये फिल्म मैं बताऊं, ये सारे लोग हैं जिनको मैं दिल से प्यार करता हूं। हम सब लोग, पूरा भारत, पूरा विश्व इनको, ये वो कलाकार हैं जिनको I love you too my darling, जिंदगी झंडवा। तो करीना मैम, रणवीर जी, एवरीबॉडी। और ये फिल्म मैं बहुत, ये नहीं कि मैं इस सिनेमा का हिस्सा हूँ, और बहुत सरप्राइज तरीके से एक बहुत विराट रूप में लाया है मुझे इन्होंने, रोहित सर ने, जो आपको देख के बहुत अच्छा लगेगा, पूरे देश को अच्छा लगेगा, हर भारतवासी वासी को अच्छा लगेगा, जो अपने देश को प्यार करता है, जो सनातनी विचारधारा को प्यार करता है, जो हमारे बच्चे जो रामायण को जानना चाहते हैं कि हमारे रामायण, जय श्री राम। सो ये फील आएगा ये फिल्म धन, और पूरा देश में ये नहीं दिवाली के दिन धन्यवाद देगा रोहित सर को, जियो स्टूडियो को। Ma'am, thank you ma'am for making this film. आपने एक फिल्म लापता लेडीज बनाई, मुझे ऑस्कर भेज दिया।
जियो को धन्यवाद और सभी अजय सर, रोहित सर, सभी पूरी टीम को। और ये सही कहा रोहित सर ने कल, जो आज पूरे देश में विश्व में ट्रेंड कर रहा है कि परिवार के साथ जरूर आना, और आज सबको आप ही लोगों ने बनाया, ये परिवार की फिल्म है, ये आपकी फिल्म है, इसको आशीर्वाद जरूर देना। धन्यवाद।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।